दोस्तों स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हमारे पास बहुत सारे कमेंट्स आए थे जिसमें कि पूछा गया था कि क्या I six by six medical में अनफिट हो जाते हैं, ओवरवेट में हमें निकाल देगा, नेम या फिर डेट ऑफ बर्थ में हमारा या तो आधार कार्ड में गलत है या फिर हमारा वोटर आईडी कार्ड में गलत है या फिर मार्कशीट वगैरह जो भी है वो गलत है। उसके बाद किसी का कमेंट्स आ रहा था कि दो दांत कम हैं या फिर हमारे छब्बीस दांत ही हो रहे हैं, हम क्या करें, कटे का निशान है, घाव धब्बे हैं, हाथ में कटे का निशान है, या फिर domicial कितना पुराना होना चाहिए। ये सारे कमेंट्स आ रहे थे मेरे पास बहुत सारे, इसीलिए मैंने एक सेपरेट वीडियो सोचा कि बनाकर आपको दे दूं ताकि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाए। उसके अलावा भी आपके पास कुछ डाउट्स होते हैं तो आप मुझे कमेंट्स करके बता सकते हो, मैं उसका रिप्लाई दूंगा या फिर एक सेपरेट वीडियो आपको बनाकर दे दूंगा। पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ, वीडियो पर बने रहिए। वीडियो लाइक करें तो वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करते जाइए। सबसे पहले हम बात करते हैं कि आईज के बारे में कि हमारा आई जो है वो मेडिकल में सिक्स बाय सिक्स होता है या नहीं। यहाँ पे क्वेश्चन ये आता है कि क्या आई सिक्स बाय सिक्स में मेडिकल अनफिट कर दिया जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि आप जैसे मेडिकल देने जाओगे तो वहाँ पे एक चार्ट आपको दिखाया जाएगा इस टाइप का। इस टाइप का चार्ट दिखाने के बाद आपका एक आंख कवर कर दिया जाएगा कोई गत्ते से या फिर कोई नोटबुक से, और एक आंख से आपको ये पढ़वाया जाएगा, या फिर आपको एक शीशा में आपको उल्टा ये उल्टा रहेगा, एक शीशा में आपको देख के पढ़ना पड़ेगा और आपकी दूरी जो रहेगी लगभग दस फीट की रहेगी। तो शीशा में दिखाया जाएगा तो दस फीट के ऐसे डायरेक्ट आपको दिखाया जाएगा तो आपको लगभग बीस फीट के अंतराल में दिखाया जाएगा और ये पढ़वाया जाएगा। तो आपका कलर विजन हो सकता है कि सिक्स बाय सिक्स हो, six by nine, six by twelve, जिसमें भी हो वहाँ पे बता दिया जाएगा। यदि आँख आपकी आँख में कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप आसानी से पढ़ सकते हैं। तो ये जो चार्ट है वो एक आंख से पढ़वाया जाता है, एक आंख को बंद करके, फिर एक आंख से आपने पढ़ दिया, फिर इस आंख को बंद करके फिर से आपको उंगली देकर वहां पूछेगा कि ये अक्षर बताओ, ये बीच वाला अक्षर कौन सा है, ये और ये, ठीक है। तो इस टाइप से ये चार्ट देगा। यहाँ पे आप यदि पास करते हो तो बाद में एक ऐसा चार्ट दिखाया जाएगा आपको, ये कलर विजन के लिए। तो यहाँ पे आ, मैं जब मेडिकल देने गया था तो मेरे सामने आ, डॉक्टर क्या किया था कि खिड़की के पास बैठ गया था और एक कॉपी टाइप का, ये नोटबुक टाइप का होता है जिस जिसमें कि बहुत सारे ऐसे लिखे रहते हैं, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो सात आठ, यहाँ पे बारह नौ सोलह तेरह है। तो इस टाइप से तो वो पेज उलटते जाएगा और आपको लगभग में तीन चार फीट के अंतराल में खड़ा कर देगा और वहाँ से बोलेगा। तो मेरे में क्या हुआ कि मैं जब वहाँ पे दे रहा था तो उन्होंने क्या किया, मुझे चार फीट पीछे खड़ा कर दिया और वो खिड़की के सामने बैठ गए और इसको पलट रहे थे। तो मुझे ना जब वहाँ धूप आ रही थी खिड़की के पास से तो मुझे कुछ अलग अलग, जैसे कि यहाँ पे नाइन है तो कुछ अलग ही दिख रहा था, ट्वेल्व है तो कुछ अलग ही दिख रहा था। तो पहले बार में मुझे भेज दिया गया। फिर दूसरी बार जब मैं देने गया तो मुझे दोबारा सेलेक्ट किया गया। और डॉक्टर ने बोला कि बताओ क्या करूं, तो मैं बोला सर आप एक बार फिर से मुझे ट्राई कीजिए। तो बोले ठीक है बाद में आओ। तो आपको वहाँ पे जाना है ना, यदि आपसे कुछ गलत होता है यहाँ पे या फिर समझ में नहीं आ रहा है या फिर अलग अलग लग रहा है, तो आप कह सकते हैं डॉक्टर साहब मुझे या सर मुझे दूसरा दिखाइए, ठीक है, इसमें पता नहीं चल रहा है, या फिर सॉरी। आपको वहाँ पे कोई उनसे बदतमीजी नहीं करनी है, आपको उनसे कुछ ज़्यादा बोलना नहीं है, ठीक है। तो वो जो बोले वो आपको करना है, जहाँ पे लगे कि हाँ मुझसे गलती हुई है वहाँ एक्सेप्ट करना है। चलिए यहाँ तक की बात क्लियर हो गई। अब बात करते हैं ओवरवेट में। तो ओवरवेट के लिए आ, मैं एक सेपरेट वीडियो बता बना दूंगा किनका कितना एज है और कितना उनका वेट होना चाहिए। फिर भी मैं आपको बता देता हूं कि ओवरवेट यदि आपका है तो आप उसको कम कीजिए, ठीक है। और ज़्यादा अभी फिजिकल और मेडिकल में ओवरवेट के चलते निकालता नहीं है, कोई नहीं निकालता, सब पास होते हैं, तो ठीक है। तो जब आप ज्वाइनिंग करेंगे या फिर मेरिट लिस्ट में नाम आता है तो वहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा, बट उतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपका ओवरवेट है तो उसको कम कीजिए, ठीक है। और वैसे भी मैं एक वीडियो डाल दूंगा जिसमें कि आपको वेट के बारे में बताया जाएगा कि जैसे आपका वेट तेईस है तो आपका सॉरी एज तेईस है तो आपका वेट कितना होना चाहिए। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं कि अब कोई बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं कि नाम में गलती है, जन्मतिथि में गलती है, हमारे आधार कार्ड में या फिर वोटर आईडी कार्ड में है या फिर हमारे मार्कशीट या फिर सर्टिफिकेट में है। तो यहाँ पे आपको एक ही सॉल्यूशन है, यदि आधार कार्ड में कुछ भी नाम गलत है तो उसके अलावा आपके पास या तो ड्राइविंग लाइसेंस होगा या फिर वोटर आईडी कार्ड होगा, तो उसको ले जा सकते हैं साथ में कि सर इसमें थोड़ा सा मिसप्रिंट है, आप इसको देख लीजिए, या फिर वहाँ पे गलत बना दिया है, आप इसको देख लीजिए। पहला नंबर ऑप्शन ये। यदि वो नहीं है तो आपका आप आ, कुछ और भी लेके जा सकते हैं, जैसे कि राशन कार्ड भी वहाँ पे ले एक्सेप्टेबल है, लोग ज़्यादा यूज नहीं करते हैं, ठीक है। ये तो हो गया। यदि आपके सर्टिफिकेट में कुछ गड़बड़ी है या कुछ नाम में एरर है, डेट ऑफ बर्थ में एरर है, तो आपके पास यदि टाइम है तो जल्दी जल्दी एफिडेविट जाके बनवा लीजिए, ठीक है। उससे सारा प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। एसएससी जीडी के लिए एक पर्सनल एफिडेविट फॉर्म आता है, उसको भर के आप ले जा सकते हैं। अब बात करते हैं आगे, बहुत सारे स्टूडेंट्स का क्वेश्चन है कि कटे का निशान है, घाव धब्बे हैं, तो इस टाइप से बहुत सारे यही क्वेश्चन आ रहे हैं कि हाथ में कटे का निशान है, तो इस टाइप से जो कटे का निशान है ये थोड़ा मोड़ा है, चल जाएगा, इससे कोई दिक्कत नहीं होगी कोई भी स्टूडेंट्स को। उसके बाद यहाँ पे घाव धब्बे बहुत पुराने थे, वो छूट चुके हैं, बट उसका निशान है, इससे भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, आप बिल्कुल आंख बंद करके जा सकते हैं। उसके बाद क्वेश्चन आता है कि डोमिसाइल कितना पुराना होना चाहिए, तो ये कहा जाता है कि तीन साल से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए, बट यहाँ पे चौबीस पच्चीस वाला तो अभी नहीं चलेगा, आप तेईस चौबीस वाला आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट है तो आप बिल्कुल वहाँ पे लेकर जा सकते हैं, वहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। बस यही जो मेन मेन क्वेश्चन थे वो स्टूडेंट्स के थे, और आपके भी कुछ क्वेश्चन हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए, मैं आपका भाई वीडियो में मिलते रहूँगा। मिलता हूँ फिर से अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।